ने लिए प्राइब रहा हुआ या सर निजल्वालेक। यह देखें यह थे यह एंगल केटी है इसमें पहले हमने मूटे मार्कर से निशान लगाने हैं है फ्रेंड यह देखें । प्रण ये देखें ये ये एंगल ये लगा हुआ है ये डबल शिशा केटी है ये हमने पेले मार्कर से इस पर निशाल लगाने ये देखें ये एंगल वाला ये केटी का शिशा है ये देखें ये है पंच वाला फ्रेम ये देखें ये पंच वाला फ्रेम है अब हम ये मोटे म कर रहा है हमने इस तीके से निशान लगाने है यह दो एंगल है यह एंगल इटेड़ा नहों जाए यह देखें अन्दाज निशान लगाने हमने यह नोस पैड़ वाला निशान है और यह हमने इसके नीचे लगाना है कुमानी वाला निशान यह इदे फिट करेंगे हम कुमानी फ्रेंड यह देखें यह नोस पैड़ के हमने यह निशान लगाएं दो कि पंच फिट करना इसमें और यह कुमानी के निशान लगाएं दो और इसी तरीके से हमने लेफ्ट वारा शीशा है इस पर निशान लगाएंगे यह उपर रखे हैं इसके हमने इसके उपर रखना है और यह देखें आप बलकुल हमने निशान पर यह निशान लगा लिए ना यह देखें इसके ओपर निशान लगा लिया और इसी तरीके से हमने कुमानी वाली पर निशान लगाना है फ्रेंड आप यह हमने यह कुमानी वाला यह कुमानी यह फिट करनी है यह देखें इसके ओपर हमने यह हमने निशान लगा लिया देखें इससे क्या होगा फ्रेंड यह एंगल वाली केटी है यह से आप निशान लगाएं यह मुड़ेगा नहीं वह यह बिल्कुल परफेक्ट फिटिंग होगी इसकी 30 का फ्रेम ही यह यह देखें यह निशान यह देखेंगे फ्रेंड फ्रेंड अगर आपको यह वीडियो पसंद आईए इसको लाइक भी करें और कमेंस लास्मी करें फ्रेंड और चैनल को सुस्क्राइब करें फ्रेंड शुक्रिया असलाम अलेक। झाल स्वां अलेक।